तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि इंडिया से सऊदी अरब के लिए फ़्लाइट के बारे में क्या अपडेट निकल के आ रहा है। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि सऊदी गवर्नमेंट ने 20 कंट्री के ऊपर सस्पेंड लगा दिया है, जैसे कि इंडिया और पाकिस्तान का भी उसमें नाम है। और जो लोग इंडिया से दुबई जा रहे थे और दुबई से सऊदी अरब आ रहे थे तो वो लोग भी अभी नहीं आ सकते, क्योंकि उसमें और दुबई का भी नाम शामिल है। दुबई के लोग भी सऊदी अरब नहीं आ सकते हैं। तो अपना इंडिया के लोग भी, बहुत लोग दुबई गए थे, वहाँ पे फंस चुके हैं, कह रहे हैं कि भाई कब चालू होगा, इसके बारे में कोई खबर है तो बताइए। तो देखिए पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। बहुत लोगों का भाई मन में ये भी सवाल है कि भाई मैं कुवैत दुबई में फंसा हूँ तो क्या कुवैत या ओमान जा कर के आ सकता हूँ। कुवैत का बात कर लेते हैं दोस्तों। जैसे कि आप लोगों को पता ही था कि कुवैत ने जो है 2 हफ्ते के लिए जो है सस्पेंड लगाने वाला था फ्लाइट पे, जो कि 7 फरवरी से। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा गया था कि यह कदम जो रविवार, आज रविवार है, 7 फरवरी है, रविवार से प्रभावित होगा। देश में कोविड-19 के प्रसार को रोकने के लिए बुधवार को एक असाधारण सत्र में कुवैती कैबिनेट द्वारा उठाए गए नए उपायों का हिस्सा। यहाँ पे 7 फरवरी से जो है कुवैत में जो है बैन लग जाएगा और 2 हफ्ते के लिए आप दुबई से या कहीं से भी वहाँ नहीं जा सकते, इंडिया से भी कहीं से भी कुवैत नहीं जा सकते। बहुत लोग परेशान हैं कि ज़्यादा करके दुबई से कुवैत जाएँ, कुवैत से भी सऊदी अरब आ जाएँ, किसी तरह आ जाएँ। यहाँ पर दोस्तों जो है ये ट्वीट आया था जो कि 3 फरवरी को, और यहाँ पे लिखा था कि कुवैत गवर्नमेंट जो है next week closing of shopping centre and restaurant भी बंद करने वाला था। उसके बाद सैलून जो है ये 3 फरवरी को आया था कि ये सब जो है वहाँ कुवैत में बंद होने वाला है। लेकिन आज जो एक ट्वीट आया है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये ट्वीट आया 7 फरवरी 1:26 पे। यहाँ पे लिखा गया कि कुवैत ने 35 देशों के नागरिकों के प्रवेश पर प्रतिबंध को रद्द करने का फैसला किया है। 35 देश के नागरिक ठीक है ना, उनके ऊपर जो प्रवेश पर प्रतिबंध को रद्द कर दिया है। मतलब कि जो बैन लगाने वाला था 7 फरवरी को, वो बैन को हटा लिया गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंग्लिश में भी लिखा गया कि Kuwait decide to cancel the ban, ठीक है ना, कैंसिल कर दिया जो बैन लगाने वाला था 7 फरवरी को 35 कंट्री के ऊपर, वो जो है कैंसिल कर दिया, ठीक है। एंट्री टू सिटीजन, ठीक है, यहाँ पे सिटीजन यहाँ पे कह रहा है कि एंट्री कर सकते हैं, ठीक है ना, सिटीजन जो लोग नागरिक हैं उन लोगों के लिए यहाँ बताया जा रहा है, नॉन सिटीजन नहीं लिखा है, सिटीजन लिखा है। और 35 कंट्री के लोग जो आना चाहते हैं वो कुवैत जा सकते हैं, उनके ऊपर जो है बैन नहीं लगाया जाएगा, ये यहाँ पे जो है बताया जा रहा है। ये आज का ये ट्वीट है। तो यहाँ पे हम दोस्तों बात कर लेते हैं और नॉन सिटीजन, मतलब सिटीजन लोग ही जा सकते हैं, वहाँ का जो पब्लिक है मतलब कुवैत का, वो लोग ही और 35 कंट्री के ऊपर आप कौन कौन सा कंट्री के ऊपर बैन लगाए कुवैत गवर्नमेंट, ये अभी मुझे भी इतना अपडेट नहीं आया, लेकिन जो यहाँ पे आया था मैं बताया हूँ। लेकिन अब आप लोगों का मन में सवाल आएगा कि भाई मैं दुबई से ओमान जा कर के क्या सऊदी अरब आ सकता हूँ? तो देखिए ओमान ने भी फ्लाइट पे सस्पेंड लगा दी। ओमान ने जो है ये 31 जनवरी को ही अनाउंसमेंट कर दिया था कि हम जो है बंद करने जा रहे हैं एक हफ्ते के लिए। तो क्या आज एक हफ्ता हो जाता है तो क्या ओमान फिर से खोलेगा? इसका अभी तक कोई खबर नहीं है, लेकिन ओमान जो है फिर से खोल भी सकता है। तो अब आप लोगों का मन में सवाल ये भी आ रहा होगा कि भाई दुबई में फंसे हुए हैं तो क्या सऊदी अरब आ सकते हैं, बांग्लादेश या फिर कोई सा भी कंट्री? जैसे कि आप लोगों को पता ही था कि सऊदी गवर्नमेंट ने कहा था कि ब्राज़ील, अर्जेंटीना और भी ऐसा देश है, उस देश के लोग मतलब इंडिया से अगर आप उस देश में गए हैं तो नहीं आ सकते हैं। मतलब इंडिया के लोग कोई सा भी ऐसा देश में जाओ, मतलब ये 20 कंट्री छोड़ करके कोई सा भी ऐसा देश में जाओ, जैसे श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, उस देश पे बैन नहीं लगाया। तो इंडिया का आदमी करे क्या बांग्लादेश या नेपाल या फिर श्रीलंका जा करके क्या सऊदी अरब आ सकते हैं? तो देखिए इसका जानकारी जो है पूरा india.com news paper में जो है आया था, जो कि मैं सोचा कि आप लोग को बता देना चाहिए, ठीक है। बहुत लोगों का मन में सवाल था, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखा गया कि भारत सहित 20 देशों के सऊदी अरब के यात्री यहाँ जानिए पूरी लिस्ट, इसके बारे में बताया जा रहा है, ठीक है। कैसे आपको इंडिया से सऊदी अरब आना है, किन किन कंट्री पे बैन लगाया गया था। देखिए यहाँ पे लिखा गया प्रतिबंध में उन यात्रियों को भी शामिल किया गया है जो सऊदी अरब की अपनी योजनाबद्ध यात्रा से पहले 14 दिनों के भीतर उपयुक्त देशों में स्थानांतरित हुए, ठीक है। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि उन लोगों पे भी प्रतिबंध मतलब बैन लगा दिया गया है जो सऊदी गवर्नमेंट कहा था कि आप कोई सा भी कंट्री जा करके सऊदी अरब आ सकते हैं, ठीक है। कोई सा भी कंट्री जाइए लेकिन सऊदी अरब आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों क्या कहा जा रहा है न्यूज़पेपर में कि अगर यहाँ पे उन लोगों पे भी बैन लगा दिया है जो इंडिया के लोग और किसी भी कंट्री में 14 दिन बिता के सऊदी अरब आ रहे थे, उन लोगों पे भी बैन लगा दिया है। तो आप लोगों का मन में सवाल था कि भाई हम श्रीलंका जा सकते हैं, ओमान जा सकते, श्रीलंका या फिर श्रीलंका पे तो बैन नहीं लगाया गया है और बांग्लादेश और नेपाल के ऊपर भी बैन नहीं लगाया है, तो क्या उस देश से आ सकते हैं? तो यहाँ पे क्या लिखा गया कि 14 दिन आदमी लोग बिता रहे थे दूसरे भी देश, उन देशों से भी नहीं आ सकते हैं सऊदी अरब, ये यहाँ पे बताया जा रहा है। लेकिन अभी तक जो है गवर्नमेंट की तरफ से कोई अनाउंसमेंट ऐसा ऑफिशियल कोई न्यूज़ नहीं है। ये न्यूज़ चैनल जो है अपना india.com news paper में छपा है वो बता रहा हूँ, लेकिन गवर्नमेंट का वेबसाइट पे आ जाएगा तभी हम समझेंगे कि पक्का ये खबर है। यहाँ पे दोस्तों बात कर लेते हैं इंडिया से सऊदी अरब आने के लिए। तो देखिए इंडिया से सऊदी अरब आने के लिए फ़िलहाल जो है आप ना निकलिए तो ही अच्छा है, क्योंकि सऊदी अरब में अभी कोरोना वायरस बढ़ रहा है या बढ़ रहा है। पहले 150, 100, 150 आने लग गए तो आदमी यहाँ पे जो है पार्टी वीटी मनाने लगे, बहुत ऐसा होने लगे कि यहाँ का गवर्नमेंट हर बार हर मिनट मिनट पे ट्वीट करके बता रहा है, कह रहा है कि भैया जो लोग होटल में खाना खाते हैं उनके ऊपर जो है फ़ाइन लगाए जा सकते हैं। नंबर देख सकते हैं, ये नंबर पे कह रहा है कि अगर ऐसा आदमी कहीं मिला तो आप कॉल कर। एक यहाँ पर दोस्तों बात आ जाता है कि india से सऊदी अरब के लिए और सऊदी गवर्नमेंट कब चालू करेगा। देखिए इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट कोई गवर्नमेंट का न्यूज़ पे नहीं आया है कि सऊदी गवर्नमेंट कब फ़्लाइट खोलेगा, कितना तारीख को खोलेगा, कितना तारीख को नहीं खोलेगा, ठीक है। लेकिन आपको बता दूं कि सऊदी जो एयरलाइंस है वो मई तक आप लोगों को पता है कि बैन करके रखा है, मई तक Saudi Airlines चालू नहीं हो सकता है। लेकिन अगर आपको सऊदी अरब से जाना है या फिर आप कुवैत से जाना चाहते हैं इंडिया, तो देख सकते हैं कुवैत से फ़्लाइट, ठीक है। सऊदी अरब से अगर आपको जाना है तो आप आराम से जा सकते हैं। air india का ट्वीट देख सकते हैं। जो लोग भाई कह रहे हैं कि भाई सऊदी अरब से फ़्लाइट है या नहीं, देखिए सऊदी से जाने के लिए जो यहाँ का नागरिक नहीं है वो लोग जा सकते हैं, मतलब जिनको जाना है, जो यहाँ पे वर्कर है, काम करते हैं, वो लोग सऊदी अरब से जा सकते हैं अपने अपने मुल्क, ठीक है ना। उनके लिए फ़्लाइट बंद नहीं है, सिर्फ आने के लिए जो है फ़्लाइट को सस्पेंड कर दिया है, ठीक है। तो ये था अपडेट की यहाँ का कुवैत जो नागरिक है, सिटीजन, कुवैत का सिटीजन, नॉन सिटीजन तो वहाँ पे नहीं लिखा गया था, लेकिन सिटीजन जो है 35 कंट्री के ऊपर जो बैन लगाया जा रहा है कुवैत गवर्नमेंट, वो लोग उन लोगों पर जो है बैन नहीं लगाया जाएगा, वो लोग जो है आ सकते हैं जो कुवैत का सिटीजन है, ठीक है ना। वहाँ पे नॉन सिटीजन नहीं लिखा गया था। अगर नॉन सिटीजन रहता तो हो सकता है कि आप दुबई जा करके कुवैत जाते और कुवैत से सऊदी अरब आ जाते, क्योंकि कुवैत और ओमान पे सऊदी गवर्नमेंट ने बैन नहीं लगाया गया, ठीक है ना। दोस्तों आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आएगा तो लाइक करके चैनल को पहली बार सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए।